नमस्कार दोस्तों, मैं कुशाल नागर स्वागत करता हूं आपके यूट्यूब चैनल KUSHAL LLB पर। दोस्तों, आज हम जानेंगे BCI के बारे में, यानी बार कौंसिल ऑफ इंडिया के बारे में जानेंगे और साथ ही जानेंगे बार कौंसिल ऑफ इंडिया में रजिस्ट्रेशन फॉर्म कैसे फिल करें और क्या फीस होती है और ऑनलाइन आवेदन प्रक्रिया क्या होती है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं एक एक करके इन सब के बारे में। वर्तमान समय में रोजगार प्राप्त करने के लिए प्रतियोगिता बढ़ गई है और प्रत्येक व्यक्ति अच्छा रोजगार प्राप्त करने के लिए नए-नए तरीके अपना रहा है। तो कोई करियर बनाने के लिए पढ़ाई करके किसी एक करियर क्षेत्र का चुनाव करके अपना भविष्य बनाना चाहता है। अगर करियर चुनाव में देखा जाए तो बहुत से ऐसे ऑप्शन होते हैं जिनसे करियर अच्छा बनाया जा सकता है, जैसे कोई इंजीनियरिंग क्षेत्र में तो कोई मेडिकल के क्षेत्र में, इसके अलावा कोई सरकारी नौकरी करना चाहता है तो कोई बिजनेस करके पैसा कमाना चाहता है। इसके अलावा करियर चुनाव में कुछ प्रोफेशनल कोर्स भी होते हैं, जैसे कि विधिक के क्षेत्र में जाना चाहते हैं, जिससे वकील बनकर देश की सेवा में अपना योगदान देना चाहते हैं। वकील एक ऐसा प्रोफेशन होता है जिसमें सभी अदालती नियमों के बारे में जानकारी प्रदान कराई जाती है। यदि कोई व्यक्ति किसी झगड़े संबंधित निपटारे के लिए या फिर किसी कानूनी मामले में फंसता है तो वह वकील की ही सलाह लेता है। वकील आपसे संबंधित मामले में बताता है कि आगे की प्रक्रिया क्या होगी। इसके लिए वकील कई मामलों में मोटी फीस भी लेते हैं। आज के समय में इस विधिक के क्षेत्र में करियर बनाकर बहुत अच्छी इनकम की जा सकती है और इसके लिए आपको विधिक से संबंधित कोर्स करना होता है। एक अच्छा वकील बनने के लिए आपको बार कौंसिल ऑफ इंडिया के लिए आवेदन करके इसकी परीक्षा में भाग लेना होता है, जिसकी परीक्षा के बाद आप एक अच्छा वकील बनने की ओर जाने लगते हैं। और यदि आप भी bar council of India registration form, fees, online आवेदन प्रक्रिया के बारे में जानना चाहते हैं तो आज मैं आपको इस सारे विषय के बारे में पूरी डिटेल में जानकारी देने वाला हूं। दोस्तों, सबसे पहले जानते हैं बार कौंसिल ऑफ इंडिया परीक्षा क्या है। दोस्तों, बार कौंसिल ऑफ इंडिया में प्रवेश प्राप्त करने के लिए अर्थात प्रैक्टिस हेतु आपको AIBE यानी ऑल इंडिया बार एग्जामिनेशन की परीक्षा देनी होती है, जिसका आयोजन प्रत्येक वर्ष किया जाता है। यह एक राष्ट्रीय स्तर की परीक्षा होती है जिसे करवाने की जिम्मेदारी बार कौंसिल ऑफ इंडिया को सौंपी गई है। इस परीक्षा के द्वारा स्टूडेंट सर्टिफिकेट ऑफ प्रैक्टिस का प्रमाण प्राप्त कर सकते हैं। इस परीक्षा का आयोजन उन वकीलों को जांचने हेतु किया जाता है जो भारत के लॉ कॉलेज में अध्ययन प्राप्त कर चुके हैं और लॉ क्षेत्र में प्रैक्टिस करने की इच्छा रखते हैं। इस परीक्षा का आयोजन देश के लगभग 40 से अधिक शहरों में होता है। दोस्तों, क्या है बार कौंसिल ऑफ इंडिया परीक्षा की फीस? इस परीक्षा में भाग लेने वाले छात्रों को जनरल कैटेगरी और ओबीसी के लिए 3560 का परीक्षा शुल्क निर्धारित किया गया है तथा अति पिछड़े वर्ग के छात्रों को एससी एसटी को 2560 रुपये का शुल्क भुगतान करना होगा। आवेदन शुल्क एसबीआई बैंक चालान के द्वारा या फिर नेट बैंकिंग के माध्यम से भी किया जा सकता है।
दोस्तों, बार काउंसिल ऑफ इंडिया परीक्षा में सम्मिलित के लिए क्या एलिजिबिलिटी है? नंबर वन, इस परीक्षा के आवेदन करने हेतु छात्र का भारतीय नागरिक होना अनिवार्य है। नंबर टू, बार काउंसिल की परीक्षा में सम्मिलित होने के लिए कोई आयु सीमा निर्धारित नहीं की गई है। किसी भी आयु के छात्र इसमें भाग ले सकते हैं। नंबर थ्री, आवेदन करने वाले छात्रों को तीन वर्ष या फिर पाँच वर्ष की LLB डिग्री BCI अप्रूव्ड मान्यता प्राप्त लॉ कॉलेज से उत्तीर्ण होना अनिवार्य है। नंबर फोर, इस परीक्षा में सम्मिलित होने के लिए कोई न्यूनतम अंक की सीमा निर्धारित नहीं की गई है। नंबर फाइव, परीक्षा देने वाले छात्रों को स्टेट बार काउंसिल में रजिस्टर्ड होना जरूरी होगा। दोस्तों, अब जानते हैं बार काउंसिल ऑफ इंडिया के लिए ऑनलाइन आवेदन प्रक्रिया क्या है। नंबर वन, सर्वप्रथम आपको ए आई बी ई की आधिकारिक वेबसाइट और ओ आर जी या all India bar examination dot com पर जाना होगा। इसके बाद अब आपके सामने अपना राज्य, नामांकन संख्या एवं नामांकन के वर्ष की जानकारी भरनी होगी। इसके बाद दिए गए निर्देशों को ध्यानपूर्वक पढ़कर डिक्लेरेशन ऑप्शन पर क्लिक करना होगा और एसेट बटन पर क्लिक करना होगा। उसके बाद अब आपके समक्ष पंजीकरण यानी कि रजिस्ट्रेशन का पेज ओपन होकर आ जाएगा। उसके बाद अब मांगी गई आपसे संबंधित जानकारी को सही सही भरना होगा और छात्रों को अपनी निजी जानकारी, क्वालिफिकेशन एवं नामांकन से रिलेटेड जानकारी देनी होगी। आपके सामने सेव बटन का ऑप्शन आएगा, जिस पर क्लिक करें और अपने जरूरी दस्तावेजों को अपलोड करें। आपके द्वारा दी गई ईमेल आईडी पर एक रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड सेंड कर दिया जाएगा। उसके बाद फिर दी गई लॉगिन आईडी के माध्यम से छात्र अपने भरे गए फॉर्म की पूर्ण जांच कर सकता है। उसके बाद आपको प्रिंट बैंक चालान ऑप्शन पर जाना होगा, जहां से आप आवेदन शुल्क का भुगतान कर पाएंगे। उसके बाद भुगतान प्रक्रिया के 24 घंटे बाद आपको बैंक चालान की कॉपी को अपलोड करना होगा। उसके बाद लास्ट में सबमिट ऑप्शन पर क्लिक करके आवेदन पत्र को जमा करना होगा। दोस्तों, परीक्षा का फॉर्मेट क्या होगा, चलिए जानते हैं। परीक्षा का माध्यम, परीक्षा ऑफलाइन पेन पेपर के माध्यम से आयोजित की जाती है। परीक्षा की अवधि क्या होगी? दोस्तों, तीन घंटे तीस मिनट का समय निर्धारित किया गया है। प्रश्नों की संख्या कुल सौ प्रश्न पूछे जाते हैं। प्रश्नों के क्या टाइप्स रहेंगे? दोस्तों, ऑब्जेक्टिव टाइप आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। परीक्षा के भाग, दोस्तों परीक्षा दो भागों में होती है, part one and part second. Language क्या होगी? परीक्षा का आयोजन ग्यारह भाषाओं में होता है, जिसमें छात्र को किसी एक लैंग्वेज को चयनित करना होता है। मार्किंग कैसे होगी? एक सही आंसर के लिए एक अंक दिया जाएगा। नेगेटिव मार्किंग होगी या नहीं? दोस्तों, इस परीक्षा में नेगेटिव मार्किंग नहीं है। अब जानते हैं क्या सब्जेक्ट्स होंगे। चलिए विषय के बारे में जानते हैं और कितने प्रश्नों की संख्या रहेगी, एक एक करके इनके बारे में जानते हैं। दोस्तों, नंबर वन, कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ, इससे आपके दस प्रश्न पूछे जाएंगे, जिसको हम संवैधानिक कानून भी कहते हैं। Number second, criminal procedure code, जिसको हम आपराधिक प्रक्रिया कोड भी कहते हैं, इससे भी आपके दस प्रश्न पूछे जाएंगे। Number three, Indian penal code, जिसको हम भारतीय दंड संहिता कहते हैं, इससे भी आपके आठ प्रश्न पूछे जाएंगे।
Number four civil procedure code, जिसको हम सिविल प्रक्रिया कोड भी कहते हैं, इससे भी आपके दस प्रश्न पूछे जाएंगे। नंबर फाइव है आपका alternative dispute redressal including arbitration act, इससे भी आपके फोर क्वेश्चन पूछे जाएंगे। नंबर सिक्स है आपका एविडेंस एक्ट, इससे भी आपके एट क्वेश्चन पूछे जाएंगे। नंबर सेवन है पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन, इससे भी आपके फोर क्वेश्चन पूछे जाएंगे। नंबर एट है आपका फैमिली लॉ, इससे भी आपके एट क्वेश्चन पूछे जाएंगे। Number nine professional ethics and cases of professional misconduct under BCI rule, इससे भी आपके फोर क्वेश्चन पूछे जाएंगे। दोस्तों नंबर टेन है आपका एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ, इससे भी आपके थ्री क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। नंबर इलेवन है आपका एनवायरमेंटल लॉ, जिसको हम हिंदी में पर्यावरण कानून भी कहते हैं, इससे भी आपके टू क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। नंबर ट्वेल्व है आपका कंपनी लॉ, इससे भी आपके टू क्वेश्चन पूछे जाएंगे। Number thirteen labour plus industrial law, इससे भी आपके फोर क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। नंबर फोर्टीन साइबर लॉ, इससे भी आपके दो क्वेश्चन पूछे जाएंगे। नंबर फिफ्टीन है आपका लॉ रिलेटेड टू टैक्सेशन, जिसको हम कराधान से संबंधित कानून भी कहते हैं, जिससे आपके फोर क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। Number sixteen law of tort including motor vehicle accident and consumer protection law, इससे भी आपके फाइव क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। नंबर सेवनटीन है आपका contract law including specific relief, special contract and negotiable instrument, इससे भी आपके एट क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। नंबर एटीन है आपका पब्लिक इंटरनेशनल लॉ, इससे भी आपके टू क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। एंड नंबर नाइनटीन है आपका लैंड एक्विजिशन एक्ट, इससे भी आपके टू क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। और जो टोटल पेपर ये होगा वो सौ नंबर का होगा और प्रत्येक आंसर पर आपको एक नंबर दिया जाएगा। दोस्तों कैसी लगी आपको ये वीडियो कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं, और कोई भी आपके बार कौंसिल ऑफ इंडिया से रिलेटेड या और कोई भी कुछ भी डाउट है आपका तो कमेंट सेक्शन में आप पूछ सकते हैं, मैं आपका आंसर जरूर दूंगा। और ऐसी इंटरेस्टिंग और एजुकेशनल वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर ले और साइड में बेल का आइकन दिख रहा होगा उस पर भी क्लिक कर ले, ताकि फ्यूचर में कोई वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। और वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कमेंट एंड शेयर जरूर करें, और नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पर बनाएं वो भी कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं।